ये गाइस लास्ट कि यास्ट फियू डेस की कुछ हैपनिंग्स जो पिछले कुछ दिनों में इस वर्ल्ल में हुआ है उस में आप सब जानते ही हर जगा सी कोविट 19 वायरस यानि कि करोना वायरस फैला हुआ है और हाली कि कुछ हैपनिंग्स इसका बढ़ता हुआ क्राइटिरिया इस सब बहुत ही बड़ा कंसर्न इसने बहुत ही बड़ा हाइप ले लिया है बट इस सारी चीज़ें जो चल रही है इसकी प्रेवेंशन इसका क्योर इसका वैक्सीन इस सब के अलावा एक बहुत ही बड़ा सवाल हमारे सामने आके खड़ा हो गया है जो मैं सोचने पर मजबूर करते रहा है कि क्या हम प्रकृति के साथ कोई खिलवाल कर रहे है जब जब हम कुशिश करते हैं कुछ नया कुछ इस प्रकृति के साथ खिलवाल करने की प्रकृति हमें बता देती है कि कुछ चीज़ें उसी के पास में है प्रकृति हो सकता है हम कुछ गड़वर कर रहे है क्योंकि कोई भी चीज क्लेरिफाय भी नहीं हो पाई है प्रकृति बहुत ही बड़ा सवाल लाके खड़ा कर दे रही है कि आने वले समय में क्रोना वाइरस जिससे हो सकता है इससे 10 टाइम मोर खतरनाक वाइरस जो बहुत जिल्दी स्प्रेड हो जाएं तो हमारे पाब इसका कोई क्योर नहीं है हम चाहे कितने भी तरक्की करने साइनटिफिक ली चाहे कितने भी वैक्सीन कितने भी रिसर्चेज कितने भी सब कुछ रिसर्च कर ले still there is very weak point of humans प्रकृति कुछ चंदी सेकेंड में कुछ भी खतम कर सकते है हमें ये चीज को ध्यान रखना चाहिए एक बहुती बड़ा सवाल हमारे सामने आके खड़ा हुआ है कि इस तरह का वाइरस अगर इससे और गुना तेज इससे और ज़्यादा हामफुल वाइरस अगर आता है और जल्दी स्प्रेड होने वाला तो we humans have not even have point to run not even have space to run हम भाग भी नहीं पाएंगे तो ये बहुती बड़ा सवाल हमारे सामने खड़ा हो गया एक बहुती बड़ा सूचने का point है कि क्या हम प्रकृती के साथ कुछ गलत कर रहे हैं कुछ ज़्यादा छिड़खान कर रहे हैं शायद उसका नतीजा है ये और अगर इस future में इससे खतरनाक viruses आते हैं ये कुछ भी आते हैं तो मारे पास क्या उससे लड़ने के लिए उससे भागने के लिए कोई तयारी है nations, UNO, WHO सब के सामने के बहुत बड़ा सवाल concern हो गया है कि प्रक्रती के आगे humans कुछ भी नहीं है और ऐसे बारसे से लड़ने के लिए हमें पहले से अपने आपको बहतर बनाना होगा कुछ और चीजों के बार में सूचना होगा कहीं बहुत सारे bugs, fixes करने के ज़रूरत है एक बहुत बड़ा point है